Barzakh Barzakh Barzakh, हर तरफ Barzakh के ही चर्चे हैं। हाँ वो अलग बात है कि सारे चर्चे बाइकआउट और hashtag no फहाशी के हैं। खैर यार मानना पड़ेगा कि जिस तरीके से एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, ठीक आसिम अब्बासी की इस मास्टरपीस राइटिंग के अंदर एक एलजीबीटी वाले कंटेंट ने पूरी वेब सीरीज को तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। अच्छा ये जो बैकलैश है ये इसके लिए I think तैयार होंगे, क्योंकि जितना एलजीबीटी वाला कंटेंट इसके अंदर डाला गया ना, तो मेरे हिसाब से ये बिल्कुल प्री प्लान था और सब कुछ जो है वो जहन जहन के अंदर रख के किया गया है कि किस तरीके का बैकलैश इनको मिल सकता है। अनफॉर्चुनेटली ड्रामे वेब सीरीज की जो पांचवी एपिसोड मैंने देखी उसके बाद तो मुझे बड़ा दुख हुआ कि यार इतना बड़ा मास्टरपीस कंटेंट को इन्होंने सिर्फ एलजीबीटी जैसे कंटेंट की वजह से तबाह करके रख दिया। अच्छा बैकलैश आ रहा है और बड़ा ही ज़बरदस्त तरीके से आ रहा है बैकलैश, क्योंकि Barzakh की पहली एपिसोड जो है उसके व्यूज़ जा चुके हैं 3.1 मिलियन के ऊपर और अच्छे खासे मिलियन व्यूज़ जाते रहते हैं कि अगर एपिसोड थ्री के अंदर वो किस वाला भंड नहीं डाला जाता, क्योंकि एपिसोड वन के अंदर 3.1 मिलियन व्यूज़, फिर सेकंड के ऊपर वन पॉइंट कुछ और थ्री के ऊपर से वो डिजास्टर शुरू हो चुका है। और हाल ये है कि अभी जो कल Barzakh की पांच पांचवी एपिसोड रिलीज की गई है, इसके ऊपर सिर्फ एक लाख छत्तीस हज़ार व्यूज़ हैं। अच्छा बाइकआउट वाले मौसम के अंदर जब एक और चीज़ बाइकआउट वाली निकल कर आ जाए तो हमारी आवाम इतनी ज़्यादा प्रो है कि वो उसका बाइकआउट करती भी है। और फिर जब सिराजुल हक साहब ने जो वीडियो बनाई तो उसके बाद तो hashtag no फहाशी और hashtag no Barzakh का ट्रेंड तो चल ही पड़ा है। अच्छा मैं पहले ही यहाँ बता दूं कि मैं पहला बंदा था जिसने Barzakh की तीसरी एपिसोड को देखने के बाद इस किस वाले सीन को स्ट्रांगली कंडेम भी किया था और मैंने कहा था कि यार ये कंटेंट इसकी कोई ज़रूरत नहीं है इतनी कमाल की वेब सीरीज़ के अंदर। तो जितने भी लोग अगर मेरे कमेंट बॉक्स में ये लिख रहे हैं कि भैया होमोसेक्सुअलिटी को प्रमोट नहीं करो, तो मेरा अल्लाह जानता है यार I am totally against and और पर्सनली I hate it कि मैंने उस वीडियो में कहा था कि अगर यार ये इतना करीब आ गए थे, अगर ये किस हो जाती तो मेरे को तो उल्टी हो जानी थी। अच्छा आगे चलते हैं जी Barzakh की पांचवी एपिसोड के ऊपर, जहां की स्टोरी जो को जितनी भी एपिसोड आई है ना उसमें से Barzakh की पांचवी एपिसोड बहुत ही ज़्यादा मास्टरपीस है, क्योंकि सारे जितने भी पेतरे थे वो ऑडियंस के सामने खोल के रख दिए हैं, एक एक चीज़ को आवाम को दिखा दिया गया कि भैया सारी स्टोरी किस सीक्वेंस से चलाई गई है। और जो हट रही थी जब्बार की अपने भाई जाफ़र खानजादा से, उसको सही से स्टोरी को बयान किया गया कि असल फसाद की जड़ तो उसका भाई खुद था। कहानी सारी नफरत की शुरू हुई एक गल्ले से, जहां वो पैसे जमा कर रहा था जब्बार जुनूब जाने के लिए, और अगले ही दिन सुबह जाफ़र खानजादा उसका गल्ला तोड़कर जुनूब निकल जाता है पैसे कमाने के लिए। वक्त बीतता रहता है और जब उसको पता चलता है जब जब्बार को कि मैं जिस लड़की से प्यार करता हूँ वो तो मेरे ही भाई की माँ बनने, बेटे की माँ बन, बच्चे की माँ बनने वाली है। बस वहीं से उल्टी गिनती शुरू होती है। और Barzakh की जो एक बुक है जिसके अंदर गाँव का फ्यूचर लिखा होता है, वो उस बुक को इस हिसाब से चेंज करता है कि स्टोरी को बिल्कुल पलट के रख देता है। स्टोरी ये होती है कि एक बच्चा आएगा जो तुम्हारी खुशहाली का सबब बनेगा, तो उसने इस Barzakh की स्टोरी को ऐसे दिखाया कि एक बच्चा आएगा जो तुम्हारी बर्बादी का सबब बनेगा और उसको मारना ज़रूरी होगा। तो गाँव के जितने भी पुरख होते हैं वो उठा के उस को मेहताब को मार देते हैं, प्रेग्नेंट समेत ही मार देते हैं। और फिर शुरू होती है उल्टी गिनती कि एक साथ बारह जनाजे उठते हैं एक ही साथ बारह जनाजे उठाने का मतलब ये वाज़ेह था कि ये अजाब गैब से आया गया। और जब ये कहानी जाफ़र खानज़ादा को सुनाई जाती है तो भाई साहब उसके तो पैरों के नीचे से ज़मीन निकल जाती है कि मेरे भाई ने ही मेरे पीठ पे छुरा घोंप दिया। अच्छा, गांव वालों ने उसको कैसे मारा ये मैंने आपको के ही पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था कि उसने सुसाइड नहीं करी है, जो कि एक फांसी का फंदा हमें दिखाया जा रहा था। उसने सुसाइड नहीं करी है, गांव के पुरखों ने ही कुछ उसके साथ गलत किया है, जिसकी वजह से वो एट्रियम शीशे वाला बना के जहाँ उनकी कब्रों को उनकी कब्रों के ऊपर एक महल बना के उनको अजाब दिया जा रहा है और उनको जो है बख्शिश वगैरह का भी टाइम नहीं दिया जा रहा उनके उनके जितने भी रिलेटिव्स हैं। अच्छा, आगे की स्टोरी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग जगह पे एंड की गई है कि सारे लोग पहाड़ पे जा रहे हैं, लेकिन जाफ़र खानज़ादा साहब जो है वो लौट आए हैं वो हार लेने के लिए, जिसके लिए वो अपनी महबूबा को छोड़कर गए थे। अच्छा, वो हार जो है वो दरख्त के अंदर फेंक दिया है वो छोटी सी बच्ची ने। अब वो क्यों फेंका है वो आगे जाके हमें डिस्क्राइब किया जाएगा, लेकिन जहाँ एंड की गई है वेब सीरीज़ वो काफ़ी ज़्यादा डायनामिक जगह पे एंड की गई है कि यार आगे दिखा दो क्या होने वाला है। बाकी अभी भी कुछ चीज़ें हैं जो मिस्ट्री बनी हुई हैं। एक तो ये है कि उसने सैफुल्ला ने the most controversial character in the web series Fawad Khan, जो दूसरे वाले फवाद खान हैं, उन्होंने अपनी अपना अपनी वालदा, अपनी अम्मा को क्यों मारा, जो फिरदौस का कैरेक्टर कर रही हैं, इसके रियल नेम में आपको जो है जिनके साथ मैंने पॉडकास्ट करी है निगहत चौधरी, वो नज़र आ रही हैं। आखिर उन्होंने उस कैरेक्टर को क्यों मारा? फिर अफरोज़ कैसे मरी है, अफरोज़ के बारे में भी हमें नहीं बताया गया। आ, सबसे बड़ी जो मिस्ट्रियाँ अभी यही बाकी हैं कि एक तो ये कि इन दोनों की मेहताब की और जाफ़र खानज़ादा की मुलाकात हो पाएगी या नहीं, सैफुल्ला ने अपनी माँ को क्यों मारा, ठीक है, ये शादियाँ कैसी हुई, तीन दो शादियाँ कैसे हुई, फिरदौस और अफरोज़, आ, ये दो शादियाँ कैसे हुई, क्योंकि जब जाफ़र खानज़ादा मेहताब से इतनी मोहब्बत करता था तो ये दो दो शादियाँ कैसे कर ली उसने, और फिर ये आ, मरी कैसे, दोनों मरी कैसे, इनको मारा तो नहीं गया। और आगे चल के सबसे बड़ा ट्विस्ट मेरे को ये भी लगता है कि जब्बार का कुछ अंजाम दिखाया जाएगा या नहीं दिखाया जाएगा। अच्छा, एपिसोड सिर्फ एक ही बाकी है, फाइनल एपिसोड आएगी, लास्ट एपिसोड आएगी, तो मुझे नहीं लगता कि सारे ट्विस्ट क्लियर कर दिए जाएंगे। एक दो चीज़ों के अंदर जैसे सबको ऑडियंस को उलझा के रखा हुआ था, ठीक इसी तरीके से वेब सीरीज़ की आखिरी एपिसोड में भी कुछ उलझाने छोड़ दी जाएंगी जो कि ऑडियंस खुद ही सोचने में मजबूर होगी। जैसे कि जी फाइव के हमें अक्सर ड्रामे ड्रामों में देखने को मिलता है, जैसे अब्दुल्लापुर के देवदास के ड्रामे के अंदर हमें देखने को मिला था कि आखिर भाई महबूबा हुई किसकी। चलें भैया, अच्छा मैं आपको एक न्यूज़ देता चलूँ कि जो एक्ट कर रहे हैं ना फवाद खान, जो कि एलजीबीटी के कैरेक्टर में, भैया ब्लैक बैकलैश बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। मतलब तूफान इतना आया हुआ है कि बंदे ने अपना इंस्टाग्राम ही उड़ा दिया। मेरी व्हाट्सअप पे उनसे बात हुई, कहने लगे यार अभी तूफान इतना आया हुआ है कि कुछ टाइम खामोश रहने का है। और और मैं सबसे अच्छी बात मुझे उनकी ये लगी कि देखो यार, मैं फिर बोल रहा हूँ, I didn't like this character, I never promote LGBT content, I hate I hate this type of characters. लेकिन यार हो गया अगर एक बंदे से तो उसको थोड़ा सा वजाहत करने का भी टाइम देना चाहिए, और अगर गलती हो गई तो गलती एक्सेप्ट करने का भी मौका देना चाहिए, ठीक है। लेकिन भैया आपको पता है कि जब इस टाइप के ऊपर कहानी आगे खड़ी हो जाए तो लोग छोड़ते नहीं हैं।
बस यार मैं यही कहूँगा कि यार ये जो प्रीमेरियल सेक्स था या फिर वो जो आवाज़ वाला सीन था, this can be ignorable. और ये हमारे पाकिस्तान, अगर हमने बाइकआउट करना है तो why not our why not boycott our drama? क्योंकि कुछ फहाशी, मतलब मेरे को लगता है कि अगर फहाशी वाला टाइप का लिया जाए तो कुछ फहाशी तो हमारे भी ड्रामों के अंदर प्रमोट हो रही है और ठीक ठाक तरीके से हो रही है। ये कुछ टाइम पहले तो हमने ऐसा ड्रामा देखा था जिसमें बहनोई का साली से ही चक्कर दिखा दिया था। आ, लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि यार एलजीबीटी जैसे कंटेंट को नहीं प्रमोट किया जाता और होना भी नहीं चाहिए, ठीक है। और अच्छा, कुछ मैं एक चीज़ और देख रहा हूँ कि अपनी तरफ से लगाई बुझाई भी की जा रही है। एक थंबनेल के ऊपर मैंने देखा, बहुत बड़े मारूफ यूट्यूबर हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाह रहा यहाँ पे, कि Barzakh के अंदर एलजीबीटी जैसे हम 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 सेक्सुअलिटी जैसे कंटेंट को प्रमोट किया जाते हुए हम बिस्तरी वाला scene. Honestly this is not a right way to get your views. Thumbnail के ऊपर आप ऑडियंस को गुमराह करके लिख दो कि Barzakh के अंदर हम बिस्तरी के सीन दिखाए जा रहे हैं। देखो जितना है उतना बिल्कुल कंडेम करना चाहिए और I strongly condemn LGBT content. लेकिन ये भी बोल देना कि भैया बैड सीन दिखाए जा रहे हैं। एक बड़े मारूफ यूट्यूबर जिन्हें जो है, एक और बड़े मारूफ यूट्यूबर ने कहा कि Barzakh के अंदर बैड सीन दिखाए जा रहे हैं। कोई एक बैड सीन दिखा दो यार मुझे, जो बिस्तर के ऊपर कोई एक सीन मुझे दिखा दो कि बिस्तर के ऊपर कोई सेक्स वाला सीन दिखाया गया। अच्छा, ये बात मैं मानता हूँ कि इसको जना बनाया इसलिए गया था, आसिम अब्बासी ने स्टोरी के साथ साथ कुछ अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहा कि यार मैं इतनी कमाल की स्टोरी बना रहा हूँ, थोड़ा सा ऑडियंस के अंदर एलजीबीटी घुसा देता हूँ क्योंकि मेरे को पसंद है, तो ऑडियंस ऑडियंस अच्छा इतने अच्छे कंटेंट के साथ बर्दाश्त कर लेगी। भैया ऐसा हो नहीं सकता जो आप अपनी पर्सनल थॉट जो है वो आ, पाकिस्तानियों के सामने रखना चाह रहे हैं, क्योंकि ड्रामा तो पाकिस्तानियों के लिए बनाया गया और मेरे ख्याल से मंसूबा यही है कि किसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर एलजीबीटी जैसे कंटेंट को आम किया जाए। अच्छा, अच्छी चीज़ ये कि जो वो एक्ट कर रहा है ना फवाद खान, उससे ज़्यादा जो क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है वो इस ड्रामे के डायरेक्टर और राइटर को किया जा रहा है। क्योंकि यार देखो कहीं ना कहीं तो एक्टर की भी गलती है, लेकिन उससे ज़्यादा गलती है डायरेक्टर आसिम आसिम अब्बासी की। पूरी स्टोरी को अगर आप देखें ना तो एलजीबीटी वाला कंटेंट की कोई तो बनता ही नहीं था, कोई स्टोरी में लेना देना ही नहीं है सैफुल्ला के उस एलजीबीटी वाले से। हो सकता है कि उसने अपनी माँ को इसी वजह से मारो, मगर इतना कोई माने नहीं रखती थी वो स्टोरी अगर ना ना भी होती तो। बस यही था कि अच्छी स्टोरी बना रहा हूँ तो घुसा देता हूँ, क्या वो ऑडियंस इग्नोर कर देगी, भाई घंटा करेगी ऑडियंस इग्नोर। अब वो देख लें आप हाल। और फिर आगे आपने स्टेटमेंट क्या दे दी कि देखना है तो देखो और नहीं देखना तो मत देखो। अगली मरतबा जी फाइव से काम भी मिल जाएगा भाई आपको, तो मैं भी देख लूँगा, क्योंकि ये आई थिंक थर्ड काम है आपका जी फाइव के साथ ना। मेरे को तो नहीं लगता अगला काम मिलने वाला है, क्योंकि जो इदारा होता है ना भाई वो व्यूज़ और पैसे का भूखा होता है। जब इतना स्ट्रांगली बाइकआउट होगा ना तो कद्दू व्यूज़ आ रहे हैं उसके ऊपर और कद्दू बजट रिकवर हो पाएगा। चलें मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।